Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, EPFO AO EO 2020 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में नेक्स्ट अब हम बात करेंगे industrial relations and labour laws के क्वेश्चंस की। सो क्वेश्चंस जो हैं दोस्तों आठ क्वेश्चन आए थे और एक बात कमाल की ये हुई थी कि इन क्वेश्चंस के अंदर जो थ्योरी के क्वेश्चंस थे वो तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चंस थे, ठीक है। वो अगर मेरे हिसाब से अगर किसी ने Industrial Relations या लेबर लॉ का सब्जेक्ट नहीं भी पढ़ा हुआ वो भी इजीली आंसर कर सकता है, बस थोड़ा सा शांति के साथ और खुले दिमाग के साथ क्वेश्चन को पढ़ने की जरूरत थी। दूसरा, बच्चे कोड्स करके गए पिछली बार एग्जाम में, जो आपके नए चार कोड्स आए हैं, लेकिन क्वेश्चन कोड्स में से नहीं आए, क्वेश्चन एक्ट्स के अंदर से आए, तो बच्चे बड़े ज्यादा कंफ्यूज भी हुए। देखो कोड्स अभी तक भी नोटिफाई नहीं हुए हैं, ठीक है। जब वो नोटिफाई होंगे उसके बाद बेसिकली वो इंपॉर्टेंट है। और एक्ट्स तो आपके, अगर मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपने कोड्स भी किए हुए हैं ना, तब भी आप एक्ट वाले आंसर कर सकते हो, क्योंकि एक्ट्स के अंदर जो बहुत सारी चीजें लिखी गई हैं वो कोड्स के अंदर एज it is I हैं, ठीक है। तो मैं तो आपके साथ एक्ट्स भी करूंगा। इस बार मैंने डिसाइड किया है कि यूट्यूब के ऊपर जैसे फैक्ट्रीज एक्ट है 1948 का, ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट है, ये सारे एक्ट के भी, भी मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस करूंगा और इसके एमसीक्यूज भी ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू कोर्स के अंदर अपने डाल के दूंगा आपको। ये तो मैंने इस बार का सोच करके रखा है, नक्की करके रखा है, चाहे फिर क्वेश्चन आए चाहे ना आए, ठीक है। सो क्वेश्चंस देखेंगे, उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि we have all these MCQ courses. Social security का लेना चाहते हो, आईआरएल का, जनरल अकाउंटिंग का, ठीक है, या Industrial Relations लेबर लॉ का लेना चाहते हो, ठीक है, कॉम्बो भी ले सकते हो तीनों का। ओके, सो अभी इसके ऊपर we are also running 50% off, तो आपको ये काफ़ी अच्छे प्राइसेस के अंदर मिल जाएगा। You have to use the code UPSC EPFO, UPSC EPFO code मिलेगा और कोड यूज करेंगे तो आपको 50% ऑफ भी मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, so come to the first question guys. Match list 1 with list 2 and select the correct answers using the code given below the list. ये आपको लिस्ट गिवन है और नीचे फिर बेसिकली लिस्ट 1 के अंदर क्या है, टर्म है, लिस्ट 2 के अंदर क्या है, एक्सप्लेनेशन है। ये मेरे हिसाब से बिल्कुल भी मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। हिंदी पिक्चर जो देखता है वो तो वैसे ही इसको आंसर कर दे। अब देखो, सबसे पहले तो मेरे को टर्म्स जो है क्लोजर, वर्कमैन स्ट्राइक, चलो लॉकआउट फिल्मों में बहुत ज्यादा नहीं दिखाते, पर क्लोजर, वर्कमैन स्ट्राइक बहुत बेसिक सी टर्म है। क्लोजर तो बेसिकली क्लोजर क्या होता है हिंदी में, इसको अगर हम चेंज करें, बंद करना किसी चीज को, ठीक है। तो देखो क्लोजिंग, अब यहाँ पर कोई कहेगा कि सर मुझे कंफ्यूजन थी कि परमानेंट क्लोजिंग डाउन होता है या नहीं होता।
ठीक है, एक परमानेंट है, एक टेम्पररी है। ऑलराइट, सो यहाँ पर एक माइनर कंफ्यूजन हो सकती है कि सर मेरे को तो कंफ्यूजन हो गई कि परमानेंट क्लोजिंग डाउन है या टेम्पररी क्लोजिंग डाउन है। ओके, सो क्लोजर क्या होता है? क्लोजर मतलब कि ताला लगा देना, परमानेंट ताला लगा देना, तो वो परमानेंट क्लोजिंग डाउन है। तो क्लोजर का हो गया आपका स्टेटमेंट वन। तो ए में वन अगर आप देखोगे तो सिर्फ ऑप्शन नंबर, अ, ए और सी के अंदर है, यानी कि बी और डी तो मेरा आंसर ही नहीं हो सकता। ठीक है, सो ए का हो गया वन। अब अगर आप इन दोनों ऑप्शंस को देखते हो तो इसके अंदर आपको यह भी पता चल जाता है कि डी का ऑप्शन थ्री है। ठीक है, डी का ऑप्शन थ्री है, मतलब कि डी का थ्री हो गया दोनों के अंदर ही, क्योंकि डी का थ्री है ए में भी सी में भी। अब वर्कमैन और स्ट्राइक रह गया। स्ट्राइक तो सब कुछ जानते हो आप, जहां पर वर्क जो है एम्प्लॉइज रोक देते हैं। लॉकआउट में क्या होता है, एम्प्लॉयर काम बंद करके बैठ जाता है अगर एम्प्लॉइज एम्प्लॉयर की बातें नहीं मान रहे, और स्ट्राइक के अंदर ऑपोजिट होता है। तो स्ट्राइक आपका ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा एंड फोर आपका सी के अंदर है, तो ऑप्शन, अ, ए के अंदर है, तो सी ऑप्शन आपका हो नहीं सकता। आंसर इस केस में आपका ऑप्शन नहीं होगा। तो बहुत इजी सा, अ, क्वेश्चन, मेरे कहने का मतलब है कि बहुत इजी एक क्वेश्चन ये निकल करके आपके सामने आता है, बिल्कुल भी मुश्किल क्वेश्चन ये नहीं है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन था what who is an adolescent as per the Factories Act of 1948। Directly Factories Act में से क्वेश्चन आया था, इस बार फैक्ट्रीज एक्ट को हम कवर करेंगे यूट्यूब लेक्चर्स के अंदर। तो एडोलेसेंट की डेफिनेशन यहां से आपसे पूछी गई है। ऑप्शन ए कहता है कि जिसने 15 साल कंप्लीट कर लिए हैं लेकिन अभी 18 से कम का है। ऑप्शन बी कहता है who is less than 18। Less than 18 में तो सब कुछ आ गया। Who has completed 14 years of age but is less than 18, who has completed 16 years of age but is less than 18। देखो बी तो बिल्कुल ही वेग है, बी तो हो ही नहीं सकता आंसर, क्योंकि who is less than 18, who is less than 18 में तो एक साल का बच्चा भी आ जाएगा, तो वो एडोलेसेंट की डेफिनेशन में थोड़ी आएगा। ठीक है, एडोलेसेंट क्या होता है, चाइल्डहुड और एडल्टहुड के बीच का स्टेज होता है ना एडोलेसेंट। तो who is less than 18 तो वेग हो गया, तो खत्म कर दो। अपने को बेसिकली 15, 14 और 16 में कंफ्यूजन होनी चाहिए। ठीक है, तो देखो वेरियस एक्ट्स के अंदर अगर आप देखोगे ना तो उसके अंदर क्या होता है, 14 साल से कम में तो बच्चों का कंसीडर किया जाता है, तो अपने पास 14, 15, 16 तीनों है, तो कंफ्यूजिंग होना जायज सी बात है। यानी कि इस आंसर को आप तुक्का लगा करके अटेम्प्ट नहीं कर सकते। फैक्ट्रीज एक्ट के अगर एडोलेसेंट की डेफिनेशन पढ़ी है तो आंसर कर सकते हो, नहीं तो बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है कि आपका आंसर गलत हो जाएगा और there will be negative marking. तो इस टाइप के क्वेश्चंस में तुक्के नहीं लगाने चाहिए, ठीक है, क्योंकि काफी ज्यादा रिस्की हो सकता है। आंसर यहाँ पर आपका ए होगा। तो एडोलेसेंट को फैक्ट्रीज एक्ट कैसे डिफाइन करता है, 15 साल जिसके कंप्लीट हो चुके हैं, यानी कि 15 साल से ऊपर लेकिन 18 साल से नीचे, 15 साल से ऊपर की उम्र हो चुकी है पर 18 साल से नीचे। सो एडल्ट मीन एडल्ट, अब देखो कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशन, एडल्ट क्या हो गया, जो 18 साल कंप्लीट कर चुका आपने। एडोलेसेंट क्या हो गया, जिसने 15 साल कंप्लीट कर लिए लेकिन अभी अट्ठारह, 18 साल नहीं हुए।
चाइल्ड कौन है? Who has not completed his fifteenth year of age, ठीक है, यानी कि जो 15 साल से छोटा है वो चाइल्ड की डेफिनेशन के अंदर यहां पर आएगा। Young person means a person who is either a child और एन एडोलेसेंट। तो यंग पर्सन तो चाइल्ड भी आ सकता है, एडोलेसेंट भी आ सकता है। Okay, next question, what is controlled industry? अब देखो ये कंट्रोल्ड इंडस्ट्री की जो डेफिनेशन है ना, ये आपको पुराने एक्ट्स के अंदर मिलेगी, ठीक है, जो भी पुराने एक्ट्स हैं। लेकिन अगर आपने Industrial Relations कोड पढ़ रखा है 2020 का, तो ये Industrial Relations कोड के अंदर भी डेफिनेशन गिवन है। तो इसके अंदर अब मैं वही चीज आपको कह रहा हूं ना कि ये कुछ चीजें ऐसी हैं जो आप ये नहीं कह सकते कि वो एक्ट के अंदर हमें नहीं पड़ा, ठीक है। कोड्स के अंदर बहुत सारे कंसेप्ट ऐसे हैं जो सेम रखे गए हैं। सो कंट्रोल्ड इंडस्ट्री क्या है? सबसे पहला ऑप्शन कहता है any industry the control of which by the union has been declared by any central act to be expedient in the public interest, कि भाई किसी भी इंडस्ट्री का कंट्रोल यूनियन के पास है और ये कंट्रोल यूनियन को दिया है सेंट्रल किसी एक्ट ने, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है any industry the control of which by the state has been declared, तो यहां पर यूनियन की जगह स्टेट हो गया, कंट्रोल्ड इंडस्ट्री। क्या स्टेट के पास कंट्रोल्ड इंडस्ट्रीज होती हैं? ऑप्शन बी ये पूछ रहा है। तीसरे में म्यूनिसिपल आ गया, ठीक है। और चौथा क्या है, any industry the control of which by the state has been declared by an central act. Okay, तो यहां पर भी क्या हो गया कि ऑप्शन बी और डी में चेंज क्या है कि बी में कह रहा है कि स्टेट के कंट्रोल में है और स्टेट एक्ट ने डिक्लेयर किया है। डी कहता है कि स्टेट के कंट्रोल में है पर सेंट्रल एक्ट ने डिक्लेयर किया है। सबसे पहले तो कंट्रोल्ड जो इंडस्ट्री होती है, कंट्रोल्ड इंडस्ट्री जो है वो यूनियन और सेंट्रल एक्ट के थ्रू ही होती है, तो स्टेट और स्टेट एक्ट के थ्रू वाले ऑप्शन सारे के सारे कैंसिल हो जाएंगे, म्यूनिसिपल बॉडीज वाला भी उड़ जाएगा, ऑटोमेटिकली आंसर यहां पर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। तो कंट्रोल्ड इंडस्ट्री की अगर आप डेफिनेशन देखते हो Industrial Relations कोड के अंदर भी वो क्या लिखता है, any industry the control of which by the union, कि भैया यूनियन के पास अधिकार है इस इंडस्ट्री को कंट्रोल करने का, पूरे तरीके से अधिकार है, और ये अधिकार डिक्लेयर किसने किया है, सेंट्रल एक्ट ने डिक्लेयर किया है in public interest. Okay, clear, simple सा है। देखो डेफिनेशंस हैं इसके अंदर, जब डेफिनेशन पता है तो क्वेश्चन बहुत आसान है, अगर डेफिनेशन नहीं पता तो हद से ज्यादा मुश्किल है। What is the minimum number of members required for registration of trade union? Again ये आपका जो है ट्रेड यूनियन एक्ट के अंदर से क्वेश्चन पूछा गया है, लेकिन अगर आप देखते हो industrial relations code, again industrial relations code के अंदर भी सेम है, मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स जो ट्रेड यूनियन के रजिस्ट्रेशन के लिए चाहिए वो आपके ट्रेड यूनियन एक्ट में भी वही है, ठीक है जी, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के अंदर भी वही है, और आपके जो Industrial Relations कोड है उसके अंदर भी सेम है। आंसर यहां पर है option C, seven members, minimum seven members चाहिए होते हैं ट्रेड यूनियन की रजिस्ट्रेशन के लिए।
सो ट्रेड यूनियन एक्ट 1926 अगर देखते हो उसके अंदर क्या वर्डिंग्स हैं, any 7 or more members of a trade union by subscribing their names to the rules of the trade union and by otherwise complying with the provision of this act with respect to registration apply for registration. ये सेम वर्डिंग आपको Industrial Relations कोड 2020 के अंदर भी मिल जाएगी। Next question again trade unions act 1926 से डायरेक्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कहता है, which of the following dispute is are considered as trade dispute under the provisions of trade dispute union act. Okay, so इनमें से किसको ट्रेड डिस्प्यूट कंसीडर किया जाता है? Any dispute of any person connected with employment, non employment, conditions of labour. Any dispute of any person, किसी भी व्यक्ति का कोई भी डिस्प्यूट एम्प्लॉयमेंट, नॉन एम्प्लॉयमेंट या कंडीशंस ऑफ लेबर से रिलेटेड, आपको बताना है इसमें से करेक्ट आंसर कौन सा है। अब यहां पर आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी। बहुत से बच्चे इसके अंदर पता है क्या करके आए थे, उन्होंने सबसे पहले तो नॉन एम्प्लॉयमेंट को हटाया था। नॉन एम्प्लॉयमेंट को हटाने से उन्होंने कहा कि ऑप्शन बी नहीं हो सकता, ऑप्शन सी नहीं हो सकता, तो जो सही आंसर था उसको तो एलिमिनेट ही कर दिया कि भाई नॉन एम्प्लॉयमेंट से ट्रेड यूनियन के डिस्प्यूट का क्या लेना देना या ट्रेड यूनियन एक्ट का क्या लेना देना, ये तो नॉन एम्प्लॉयमेंट के मैटर हैं, तो कोर्ट में जाएंगे, ऐसा हमने दिमाग लगाया। तो पेपर के अंदर कई बार ये तुक्के चल जाते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम गलत हो जाते हैं, क्योंकि हमें बाय द डेफिनेशन चलना चाहिए। डेफिनेशन क्या है ट्रेड डिस्प्यूट की as per trade dispute act? Trade dispute act कहता है कि trade dispute means any dispute, किसके बीच में? एम्प्लॉयर और वर्कर के बीच में, वर्कर और वर्कर के बीच में, या एम्प्लॉयर और एम्प्लॉयर के बीच में। किसी के बीच में भी ट्रेड डिस्प्यूट हो सकता है, जरूरी नहीं है कि सिर्फ एम्प्लॉयर और वर्कर के बीच में हो, दो वर्कर के बीच में भी डिस्प्यूट हो सकता है, दो एम्प्लॉयर्स के बीच में भी डिस्प्यूट हो सकता है। अब ये डिस्प्यूट कनेक्टेड किस चीज से हो सकता है? एम्प्लॉयमेंट या नॉन एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड मैटर के साथ हो सकता है। ठीक है, कुछ मैटर्स ऐसे होते हैं जिसके अंदर दो वर्कर्स के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है, that is because of non employment. ठीक है, लेकिन वो भी ट्रेड डिस्प्यूट में आ जाएगा because they are connected together through a trade relation. ठीक है, टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट, एक एम्प्लॉयर एम्प्लॉय जो है वो एम्प्लॉयर ने जो टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट है उससे हैप्पी नहीं है, डिस्प्यूट हो गया। लेबर की जो कंडीशंस हैं, वर्किंग कंडीशंस हैं, उससे रिलेटेड डिस्प्यूट हो सकता है। तो डेफिनेशन के अंदर यही तो आ गया ना सारा जो क्वेश्चन में पूछा गया कि भाई एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड मैटर भी आ गए, नॉन एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड मैटर भी आ गए और कंडीशन ऑफ लेबर भी आ गई। उसने यहां से सीधा उठा करके क्वेश्चन दे के मारा, कोई बहुत बड़ी तोप थोड़ी चला दी। लोग कहते हैं यूपीएससी का पेपर है, ओए होए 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 पता नहीं क्या तोप चलेगी, कोई तोप नहीं चलती। साइंस के क्वेश्चन देख लो, हिस्ट्री के क्वेश्चन देख लो, पॉलिटी के क्वेश्चन देख लो, एनसीईआरटी से देकर के तुम्हारे मुंह पे मारता है। यूपीएससी बस तुमको ये चैलेंज करता है कि बेटा ये देखो कुछ सेलेक्टेड से सोर्सेज हैं, मैंने तो अल्टीमेटली वो बोलता है तुम्हारे मुंह पर बोलता है, ठीक है, और हंसते हुए बोलता है कि मैंने तो इन सोर्सेज से क्वेश्चन उठा करके देने हैं, देखते हैं तू क्या उखाड़ लेता है या उखाड़ लेती है।
ठीक है, ये चैलेंज होता है। वो जो लोग डराते हैं ना कि पता नहीं यूपीएससी बम फेंकता है, कोई कोई बम नहीं फेंकता। Next question, what is the maximum amount of gratuity payable to the employees under the Payment of Gratuity Act 1972? इस क्वेश्चन ने बड़ा धोखा किया बच्चों के साथ, ठीक है। ये था धोखेबाज क्वेश्चन। इसने धोखा क्यों किया? क्योंकि कई बच्चे जो एक्ट पुराने पढ़ करके गए थे और हमारे जो ऑनलाइन इंस्टीट्यूट्स का फ्लड है उन्होंने भी पढ़ाया, तो क्या किया बच्चों ने, जो क्या करते हैं payment of gratuity act Google के ऊपर लिखा, वो सबसे ऊपर लेबर मिनिस्ट्री का वो लिंक आ जाता है, उसमें से वो एक्ट का PDF खोला और वो पढ़ा दिया। अब उसमें क्या होता है ना, कई बार वो जो ऊपर सबसे लिंक आता है ना, उसमें क्या होता है वो एक्ट जो बेयर एक्ट होता है ना, वो कहीं अमेंडमेंट्स वगैरह उसके अंदर इंक्लूडेड नहीं होती। अब ये जो क्वेश्चन था इसमें बच्चे बहुत से आंसर लगाए इसका ऑप्शन बी, और बाहर आकर के खुश भी हुए कि हाँ आंसर बी है, क्योंकि एक्ट के अंदर बेयर एक्ट जो है, ग्रेचुटी एक्ट जो सर 1972 में आया था उसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है, जो पुराना एक्ट अभी भी चल लगा हुआ है। लेकिन इसके अंदर 2018 में अमेंडमेंट हो गई थी और ये 10 लाख को बढ़ा करके 20 लाख कर दिया गया था, और इसीलिए उसने 10 लाख डाला था। अगेन उसने तुम्हारे मुंह पर, तुम्हारे सामने खड़ा होकर वो हंसा बस, ठीक है, उसने जानबूझ करके 10 लाख डाला और उसने जानबूझ करके ये क्वेश्चन पूछा क्योंकि एक तरह से करंट मैटर था। 2018 के अंदर अमेंडमेंट हुई थी, लेबर रिलेटेड अगर कोई चीजें चेंज हुई हैं तो वो पिछले 2-3 साल की करके चले जाना अच्छे से, ठीक है। तो 10 लाख की जगह ये 20 लाख हो गई, तो इसलिए इसका आंसर डी था। जब आंसर की आई ना ऑफिशियल भी, बच्चों को पता तो था ही नहीं कि उनका आंसर गलत हुआ ही है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी जो इंस्टीट्यूट्स आंसर की डालते हैं वो भी 10 लाख रुपए डाल रहे थे खुश होकर के। जब इसकी ऑफिशियल आंसर की आई तो बच्चों ने कहा ये तो यूपीएससी की आंसर की गलत है, ठीक है, पर ऐसा नहीं है। Next, what is the maximum number of hours in a week that an adult worker is allowed to work for? एक हफ्ते में मैक्सिमम कितने आवर्स आप वर्क कर सकते हो? 48 आवर्स। ये भी बेसिकली जो क्वेश्चन था फैक्ट्रीज एक्ट में से क्वेश्चन ये आपको डाला गया था, और फैक्ट्रीज एक्ट के अंदर ये बेसिकली प्रोविजन है कि कोई भी एडल्ट वर्कर जो है वो 48 आवर्स से ज्यादा एक वीक के अंदर काम नहीं कर सकता। Okay, 48 hours is the maximum limit. Next question था मिनिमम वेजेस एक्ट 1948 से, इसके अंदर क्वेश्चन था कि मैक्सिमम कितने पीरियड में अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट को जो मिनिमम रेट ऑफ वेजेस है उसको रिव्यू या रिवाइज करना है, ठीक है, उसको रिव्यू या रिवाइज करना है। So 2 years, 3 years, 4 years, 5 years. Before telling the answer here is your homework. और आप लोग जो मैं क्वेश्चन पूछता हूँ ना उसका कमेंट में आंसर नहीं कर रहे हो। इसमें दो चीजें होती हैं, या तो जिनको आता है वो सोचते हैं अरे यार क्या ये फालतू बकवास कर रहा है, कौन कमेंट करने पे एनर्जी वेस्ट करे।
दूसरा कि आपको आता नहीं है, लेकिन आपको आता नहीं है इसका मतलब आप कमेंट नहीं कर रहे हो, इसका मतलब आप उसको जा करके चेक भी नहीं कर रहे हो कि वो क्या है। तो दोनों चीज़ों में आपका फॉल्ट है। ये पहली चीज़ में आप ओवर कॉन्फिडेंट हो, और ओवर कॉन्फिडेंस अच्छे अच्छों का टूटा है यूपीएससी ने तोड़ा है। अगर पता है तो उसको लिखो, ठीक है, क्योंकि हो सकता है कि आप गलत लिख दो, हो सकता है कि कुछ चेंज हुआ हो जो आपको पता ना हो। दूसरा, अगर आपको नहीं आता और आप उसके बाद भी उसको चेक करके लिख करके नहीं अपने आप अपने दिमाग में डाल रहे हो तो, तो फिर आप वैसे ही हारने वाले काम कर रहे हो, ठीक है। तो मिनिमम रेट ऑफ वेजेस, अ, का इसमें आपका होमवर्क ये है कि आपको मेरे को बताना है कि कोड ऑन वेजेस ने भी ऐसा एक सेट किया है कि भाई हम, अ, इतने सालों बाद जो है मिनिमम रेट ऑफ वेज को रिवाइज किया करेंगे, तो वो उस उनका पीरियड कितना है। और वे जो मिनिमम वेज एक्ट था इसमें आंसर है आपका ऑप्शन डी 5 इयर्स। 5 इयर्स में अभी करंट, अ, मिनिमम वेज एक्ट कहता है कि सरकार को रिव्यू और revise minimum rate of wages को करना ही करना है। And this was the last question guys. 8 question हमारे हो गए IRL के जो EPFO, अ, आपके 2020 AO/EO के एग्जाम में पूछे गए थे। And with this we come to the end. And definitely अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। PDF फाइल्स आप डाउनलोड कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में, you just have to make a small payment. Okay, so see you in the next class, till then take care and bye.